आज के इस मूटिबेशनल प्लेलिस्ट में आप सभी लोगों का स्वागत है और आज की साथ टापिक में आप लोगों के लिए एकडमिक विध्यार्थी के संदर्व में लेकर किया हैं कि एकडमिक विध्यार्थियों को किस तरीके से पढ़ना चाहिए आज हमारा टापिक अस्दर पर पढ़़ाई कर रहे इस्टुटेंट के लिए है तो आज के इस टापिक में हम लोग इन बिंडों के मादनी से सिच्छा का आयाम सिच्छित होने का आर्द अध्यन करने के तरीके, अध्यन की बारबाता और उसके सामानी करण इत्यादी के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे तो सबसे पहले सिख्छा का आयाम यहां पर एक टाभी मनाया गया है तो सिख्छा एक बहुत आयामी कारक है, बहुत आयामी बिसे है सिच्छा की बल नौकरी के लिए ही नहीं बलकि सिच्छा बिजनस के लिए ब्याबार के लिए समस्दार के लिए हर अस्तर पर सिच्छा की आउसकता महसूस की जाती है और सिच्छा हर वेक्ति के लिए जरूरी होता है तो ऐसे स्थिती में हम लोग एक एकडमिक अस्तर के विद्यार्थी के लिए किस अस्तर की पढ़ाई करनी चाहिए, किस अस्तर की तरीके अपनाना चाहिए और किन गिंदूओं को उन्हीं ध्यार में रखना चाहिए, जिससे उनके लिए सिच्छा अत्यत लाग दायक हो, वो ग्यान, बेक्तित, विकास, उनके समझदार होनी का आधार होनी, तो आज के इस लेक्चर में हम लोग इसी टापिक पर चर्चा करने वाले हैं, तो सबसे पहले सिच्छा बहुत ही महत्पूर्ण है इस आधार पर, क्योंकि सिच्छा आपके कारिकरने के तरीके को बदलता है सिच्छा आपके कारिकरने के तरीके को बदलता है, सिच्छा आपके सूचने के दायरे को बदलता है, न के बदलता है बलकि उसी आधार भी व्यापक परदान करता है, और आपको कई तरीके से सूचने के लिए बीबस भी करता है, इसलिए सिच्छा परतेक इस्थिती में आ प्रृद्ध कर्ae है कि आप के ऊपर किसी भी तरीकिये का दबाव नहीं है किसी भीच्विशट की समास की अ कि इसी जिन्म्मेदार तो आप एक below सिटभी आप को सचा साहच गर्ण करने का प्रयास कीजिए साहच गर्ण करने का तात्फ़ यह नहीं है कि आप 24 घंटे में 18 घंटे पढ़ाई ही कीजिए बंकि आप के लिए इंपॉर्टेट है कि आप 7-8 घंटे की अगर पढ़ाई करते हैं तो उसमें कुछ फिजिकल वर्क के लिए आप जरूर समय निकालने का प्रयास कीजिए आप 15-20 मिनिट डेली फिजिकल वर्क कीजिए आप अपने पढ़ाई अपने स्वास्त और सारी चीजों में बहतर संतूरत कायम कर पाएंगे इसलिए सिच्छा एक ऐसा कारक है जिसके महत्तों को आपको अपने अकेडमिक अस्तर में समझने का प्रयास करना होगा क्योंकि ऐसा समझ करके ही आप अपने जीवन को चमका सकत हैं और जीवन में उन उचाहिवों तक पहुंच सकते हैं जहां पर आप पहुंचना चाहते हैं तो ऐसे इस दिति में आपको सिच्छा की महत्तों को समय पर समझने की जरूरत है आप एकडमिक अस्तर पर हैं किसे दी कप्छा क्लास में हैं वहां पर आप पढ़ाई को प्रियास कीजिए जिससे आपके जीवन में एक चमक आजाएगी यहां पर मैं बार बार एक सब्द का प्रियोग कर रहा हूं समझदार तो आने वाले इस ताफिक में सिच्छित होनी का अर्थ सिच्छित होने के अर्थ इस हेडिक के अंतरगत जो है इस फैक्तर के अंतरगत हम आपको बताने का प्रियास करेंगे कि समझदार का क्या अर्थ है जैसे सिच्छित होने का अर्थ यह कभी भी नहीं है कि आप हर बर्स किताबों को पढ़ते रहिए और अगले क्लास में पहुं अर्थ यही है कि आपके जीओन में अलग-अलग प्रकार की परिश्थितिया आती हैं। आप कभी अपने इसे बड़े अधिकारी के साथ, अपने इसे बरिश्ट के साथ, अपने फेमली के साथ, कभी किसी सारीरी के हुप से अक्षम दिव्यांग बेक्ति के साथ आप पढ़ते हैं। अब यहां पर यह सवाद उत्तन होता है कि आप परिश्थिकियों के इनुसार ब्यवहार कैसे करेंगे। अपने जीवन में उतारनी का परियास कीजिए। हाई स्कूल इंटर्मीडियर्ट या इस परकार के कच्छाओं में भारत की महान भी भूतियों के बारे में पढ़ाया जाता है। तो इसका तार पर ये होता है कि हम उनके व्यक्तित और कृतित उसे परचित हों। उनके पीछे की क्या खानी है उस चीज को सीखने का परियास करें और उसे जीवन में जो है हम लोग उतारने का परियास करें। इसलिए किताबों से सीखी हुई बातें महापूर्सों के जीवनी में उनके व्यक्तित और कृतित से पढ़े हुए ज्यान को अपने परिष्थित्यों के अनुसार, क्योंकर प्रिष्थितियां भी अलग अलग होते हैं। परिष्थितियों के अनुसार उतारने का परियास केजिए और ऐसा करके ही जो है आप अपने आपको ब्यवहार के अनकूल परिष्थितियों के अनकूल अपनी परिष्थितिया को अपने ब्यवहार को देख करने में सफर लोंगे तो इस तरीके से किताबों के माध्यम से और म वो आपको समझधार बनाने का प्रयास करता है यहां पर एक और चीज मैं बताऊंगा चाहे आप सिर्चा की छेतर में हो चाहे आप बिजनस की छेतर में हो या किसी भी फील्ड में हो वहाँ पर जिन लोगों ने पूर्प में जो भी कार किया है उनके द्वारा किये गए गलतियों से भी सीखने का प्रयास होना चाहिए क्योंकि अगर आप सुएंग गलति करके सीखने का प्रयास करेंगे तो आप अपनी जिन्दगी में बहुत पीछे चले जाएंगे ऐसा इस संदर में मैं एक कोट को यहाँ पर उद्रित करना चाहूंगा कि यह जीवन अपने ही किये गए गलतियों से सीख कर आगे बढ़ने के लिए बहुत ही कम पर सकता है बहुत ही छोटा हो सकता है या जीमन अपने ही किये गए गलतियों से सीखने के लिए बहुत छोटा होता है इसलिए आपको ये परियास करना होगा कि आप अगर किसे भी अस्तर के किसे भी कच्छा में हैं तो वहाँ पर जो पढ़ाई करने हैं आपसे जो बरिष्ट हैं जो आपकी सीनियर रह चुके हैं उनके बारे में आप सुचिए कि उन्होंने क्या तुटियां की थी चाहे वो परिच्छा में किसी भी टापिक को पढ़ने को लेकर के हो सकता है या एक्जाम में समय के प्रवंधन को लेकर के हो सकता है तो उनके किए गलतियों से भी सीखने का प्रियास कीजिए तnyए कोई भी एक्जाम आपको एकडिमी क स्तर पर केवल एकवाल ही देना होता है ऐसी इस्तिती में उसकी पूरी की पूरी तयारी आपको करना होगा सचित होने का साथ परें केवाल कीताबों को पढ़कर हर अगले कच्छा में पहुंचना ही नहीं बल्कि समझधार होना है और समझधार नहीं जुन रघ्यास करेंगे तो हम अगरेट आप कोई की तरह बढ़ते हैं कि अध्यन करने का तरीका कोई भी टापिक कोई भी बिसे जब आप पढ़ रहे हों तो उसके महातुकूर बातों को अंडरलाइन करने का जो है जरूर परियास कीजिए महातुकूर बातों को अंडरलाइन कीजिए और दूसरा है म हाद पूर सब्दों को भी अंडरलाई कीजिए और उन सब्दों को भी समझने का प्रियास कीजिए मैं यहाँ पर सभी अपने सम्मानित अध्यापक गर्ण से भी यह अन्रोथ करता हूं कि बच्चों को जो भी विसे आप पढ़ा रहे हों उन विसे में आने वाले उन टापिक के 70 से 80 परसेंट जानकारी बच्चे को स्वेंग हो जाती है और आप सभी हमारे फोनहार बच्चों से यह मेरा जो है अनुरोध है और कि इस तरीके से वो भी पढ़ाई करने का प्रियास करें और इस तरीके से पढ़ाई करने के बाद उनके जियों में काफी कुछ परिवर् करेंगे जो अपने आसपास की बारे में सारी जानकारी प्राप कर चुके होंगे क्योंकि ब्यवहारी जो जानकारी है यह बहुत आगे ले जाता है तो इस तरीके से महातुपूर्ण बातों को अंडरलाइं कीजिए और बिस्ष्ट सद्दों को उसके अर्थ जरूर समझने क जो प्रियास कीजिए जैसे मानगी चलिए कि आप पढ़ाई कर रहे हैं वहां पर आता है कोई सब्द सब्द के पढ़ करके आप छोड़ने के लिए जब्द नहीं है सब्द का अपना एक अर्थ होता है और उस सब्द को आप पढ़ने का प्रियास करेंगे सश्ट नेवन जीमन प्रनाली एक ऐसे कारे प्र्नाली को एक ऐसे विकास के माडल को सुविकार करेंगे जिसंसे आनेवाली पीड्रियों के लिए हम प्राकृतिक संसादनों के साथ-साथ प्रयावन की गुर्वत्ता को बनाये लखने में सफ़द हो पाएंगे और आज की पीड़ी कियाव सब्ताओं को भी पूरा तर्टने में सफ़द होंगे तो इस तरीके से सतत सब्त अपने आप में काफी कुछ चीजों को समाहित किया हुआ है और इसी तरीके से जब हम सब्तों को एक एक करके समझने का प्रयास करेंगे तो आने माले समय में हम एक ऐसी इस्तिदी में पहुँचेंगे जब कि आस पास की चीजों के साथ साथ महत्तपूर अधाराओं को हम समझ चुके होगे तो इस तरीके से महत्तुन बातों को अंडरलाइन करना है और महत्तुन सब्दों के मतलब को अर्थ को ब्याक्या को समेजने का परियास करना होगा किसी भी टापिक को उसी इसी बिंद में हम जो है धिन करने की तरीके भी बता रहे हैं कि किसी भी टापिक को जब हम पढ़ रहे हो तो उसको पढ़ने के बाद अगर गंटा समय उसके लिए ड्धारित है तो हम 55 मिनिट ही उसका पढ़ाई करेंगे और पांच मिनिट उसके जो है रिवीजिन में उसको दोगराने में समय निकालने का परियास करेंगे और ऐसा करके हम उस विसे को असपश्ट कर लेंगे उस विसे पर अपना एक दिर्श्टी कौन बेसित कर लेंगे कहने का ताथ पर है कि उसको पढ़ने के बाद उसे रखने के पहने पांच मिनिट उसको जरूर दोगराएंगे और अंद में होता है निसकर्स अंद में जो है निसकर्स का ताथ परिया है कि हम उसके बारे में एक समझ विक्सित करेंगे उसको इस तरीके से निसकर्ष निकालेंगे कि हमें किसी दूसरे को अगर समझाना हो तो हम उसस समझाने की इस्तिती में हो पताने की इस्तिती में हो लिखने की इस्तिती में हो तब यह माना जाएगा कि वो टापिक वो विसे का वो विसिष्ट टापिक आपकी तैयारी और आपके समझ के दायले में आ चुका है तो इस तरीके से पढ़ने के तरीके में महात्पूर बातों को अंडरलाइंग करना और दूसरे नंबर पर महात्पूर बिसिस्ट सब्दों के जो है आर्थ को आपको समझना होगा तीसरी बात यह है कि 5 मिनिट लाश्ट में विविजन करना होगा और चोती बात यह है कि मिसकर्ष निकालने के बाद आप इस तरीके से समझ बनाना इस तरीके समानी करना कि ताकि आप दूसरे को जो समझाने के इस्थितिती में पहुंच जाए अध्यन की बारम बारता यहां पर टापिक बनता है अध्यन की बारम बारता कि कोई टापिक कितरी बार करना चाहिए कितरी किताबों का अध्यन करना चाहिए यहां पर यह बात यह और भी समझ लेना आउस्थिक है कि किताबों की संख्या कभी आपको समझदार नहीं बना सकती है, बलकि सही तरीके से चुने गए किसी भी विसे की एक से दो किताबों का कई बार किया गया अध्यन आपको उस विसे की जानकारी अच्छी तरीके से प्रदान कर सकता है, इसलिए किसी भी टापिक का किसी भी वि जो परियास करना होगा और अइसा करके आप उसके बारे बरी बेहितर समझ ग्षित करने में सफ़क होगे इसी तरीकी से कितनी बार पढ़ाई करने का तो यह तिर आयामी जिसी वी करेंगे किसी भी तापी का तीन बार जरुद्धन करेंगे एक बार तो आप पढ़ाई जब लाइट का समयरे06 मैं उसको द呼रchlagen में जरूर यूज चरेंगे। और तीसरी बार आप षजङ सी तीन दीन के अंदर चौरर दोस्ते को उसका टैम्स करंगे हैं तो यहां और ध्यान मेसा है कि इंदु दुद ऴार बार को जो है आप उसी टाइम पर पढ़ाई कर लेंगे और तीसरी बार की पढ़ाई आपका तीन दिन के अंतरगत उस टापिक का जरूर होना चाहिए इन विंदूों के माध्यव से आप अपने उस टापिक की तयारी को कंप्लेट कर पाएंगे यहां पर यह कुछ कॉईंट रहे हैं जिनके आप लोगों को पढ़ाई के दाँरां ध्यान में रखना होगा हमारे केडमी करण मियकस्क्र किसे बेट का सामान्नी करन काताब पर यह है कि वहारी जीवन और जगत में अगर उसको कुछ सब्दों में विक्त करना हो तो आप कैसे कर पाएंगे जैसे कहीं पर भी समस्याइं चल रही है कि ग्लोबल वर्मिंग क्या है बैसनी कुस्पन क्या है यह कहने का मतलब यह है कि जो भी हम लोग यूज कर रहे हैं प्रोड़क्स यूज कर रहे हैं हमारे प्राकृतिक संसाद्रों को प्योग में लाया जा रहा है रोड़ पर चलने वाली गारियां हैं कलकार खानों से निकलने वाले धुई हैं इससे परियावर्ण में परदूसर बढ़़ा है और उस पर दूसर के कारण से हमारे इस प ग्लोबल वार्मी के दायरे में ला सकते हैं तो कहने का तार्थ पर यह है कि सामानी करण का आर्थ यह है कि बहारी जीवन और जगत में उस चीज का किस तरीके से आप ब्याख्या कर पाएंगे इस बात की समझदारी पैदा करना और अपने मित्रों दोस्तों से उससे चर्च के माध्यम से इन बिन्दू के माध्यम से आपको काफी कुछ समझ आई होगी और इसी तरीके से आप अपने तयारी को जो है आगे बढ़ाने का प्रयास कीजिए मैं दो लाइनों के माध्यम से अपनी बात को जो मैं बिरान देना चाहूंगा कि अभी ने पूछो की मेरी कहां है क्योंकि अभी तो मैंने चलने का इरादा किया है न कभी हारे थे और नहीं कभी हारेंगे यह किसी और से नहीं यह खुद से वादा किया है चलें